आउज़बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Hope you all are doing good. हम पढ़ने लगे हैं T S Eliot का एक बहुत ही फेमस वर्क है tradition and individual talent. T S Eliot modern literary critic and poet के तौर पर जाने जाते हैं और ये उनका वर्क भी मॉडर्न लिटरेचर पर एक अटैक था। T S Eliot का ये बहुत फेमस वर्क है। ये 1919 में the egoist नाम के मैगज़ीन में पब्लिश हुआ था। T S Eliot poet भी थे और लिटरेरी क्रिटिक भी थे। उन्हें Sir Philip Sidney and S T Coleridge के साथ कंपेयर किया जाता है। उनका ये वर्क रोमांटिसिज्म पर अटैक था। रोमांटिक पोइट वर्ड्सवर्थ का कहना है कि पोइट्री जो है वो spontaneous overflow of powerful feelings का नाम है, यानी पोइट्री को हम इंस्पिरेशन ऑफ पर्सनैलिटी कहते हैं। एक पोइट की जिस तरह की पर्सनैलिटी होती है उसकी पोइट्री भी इसी तरह की होती है। लेकिन T S Eliot का आइडिया इससे हट के था। उनका कहना था कि पोइट्री हमेशा पर्सनैलिटी से दूर होती है। ऐसा लाजमी नहीं है कि पोइट की जिस तरह की पर्सनैलिटी होगी उसकी पोइट्री भी उसी तरह की होगी। ये एस्केप ऑफ पर्सनैलिटी का नाम है। वो अपने इस वर्क को थ्री पार्ट्स में डिवाइड करते हैं: concept of tradition, theory of impersonal poetry and its conclusion. Concept of tradition यानी लिटरेरी tradition. वो बताते हैं कि किस तरह पोइट का tradition से रिलेशन होता है। T S Eliot का कहना है कि इंग्लिश में हम कभी-कभी tradition की बात करते हैं अपना दुख दिखाने के लिए। हम कहते हैं कि अब tradition अब्सेंट है। वो कहते हैं tradition को समझा ही नहीं गया कि किस तरह इसे अपने वर्क्स में शामिल किया जाए। टर्म tradition का मतलब है पास्ट और प्रेजेंट को जोड़ना। ये पोइट और tradition के दरमियान ताल्लुक है जो सौरो को बयान करता है, किसी दुख को बयान करता है। T S Eliot classical poet के तौर पर जाने जाते हैं। T S Eliot अपने वर्क में हिस्टोरिकल टाइमलेसनेस की बात करते हैं, यानी T S Eliot ऐसा नहीं मानते थे कि अगर पोइट्स अपने पास्ट के पोइट्स को या राइटर्स को भूल गए या उनसे अलग हो गए तो वो इंडिविजुअली उनसे ग्रेट नहीं हो सकते, बल्कि उनसे पहले के जो राइटर्स थे या पोइट्स थे उनके बारे में बताएंगे कि मेरे पहले के पोइट्स किस तरह इमॉर्टल हैं, वो हमेशा ज़िंदा रहेंगे। ये चीज़ रीडर्स में अवेयरनेस फैलाएगी। हिस्टोरिकल टाइमलेसनेस बहुत ज़रूरी होती है। अगर कोई पोइट अपनी राइटिंग्स में, अपनी पोम्स में पास्ट के राइटर्स को, पोइट्स को शामिल नहीं कर रहा, वो टाइमलेसनेस को शामिल नहीं कर रहा, तो उसके वर्क्स की कोई वैल्यू नहीं है according to T S Eliot. जिस तरह का होमर का लिटरेचर था, उनके एक वर्क का नाम था the whole of the literature from Homer. Homer एक क्लासिकल पोइट थे।
उनके वर्क्स हिस्टोरिकल टाइमलेसनेस की बेस्ट एग्जाम्पल हैं। अगली बात करता है नोवेल्टी। नोवेल्टी यानी कोई चीज़ न्यू लाना। जिस तरह ये टर्म थी tradition, ये भी न्यू थी। नोवेल्टी यानी कोई भी आर्टिस्टिक क्रिएशन ज़ीरो से नहीं होती है, इसमें पास्ट और tradition का बहुत रोल होता है। पास्ट के एलिमेंट्स को नोट किया जाता है, उसमें नई चीज़ें आती हैं तो वो न्यू वर्क क्रिएट हो जाता है और इसमें नोवेल्टी थी टर्म tradition की। नेक्स्ट है personal emotions. T S Eliot का कहना था कि एक पोइट कभी भी अपनी पोइट्री में अपने पर्सनल इमोशंस शो नहीं करता। जो ग्रेट वर्क्स होते हैं उनमें पोइट की पर्सनैलिटी की कोई बात नहीं होती। पोइट अपने यूनिक इमोशंस को अपनी शायरी में कभी ज़ाहिर नहीं करता, यानी उसकी लाइफ में क्या चल रहा है इट डजेंट मैटर. वो अपनी पोइट्री में अपनी पर्सनल लाइफ डिस्कस नहीं कर रहा होता। T S Eliot का कहना था कि पोइट्री हमेशा एस्केप फ्रॉम इमोशंस का नाम है। सक्सेसफुल पोइट्री इम्पर्सनल होती है, उसमें पोइट की पर्सनल लाइफ का कोई अमल दखल नहीं होता। यानी इससे वर्ड्सवर्थ की बात गलत होती है कि पोइट्री इमोशंस का, पावरफुल फीलिंग्स का नाम नहीं है, पोइट्री जस्ट एक्सपीरियंसेस का नाम है। हम किसी पोइट की पोइट्री पढ़कर ये अंदाज़ा हरगिज़ नहीं लगा सकते कि यही सरकमस्टांसेस उसकी अपनी लाइफ में चल रहे हैं। T S Eliot कहता है पावरफुल पोइट्री हमेशा पर्सनैलिटी से दूर होती है, उसमें पोइट की अपनी पर्सनैलिटी का कोई अमल दखल नहीं होता, वो हमेशा इम्पर्सनल होती है। Individual talent ट्रेडिशनल टैलेंट की केयरफुली स्टडी से ही बनाया जा सकता है और ये टैलेंट विरासत में नहीं मिलता, यानी बग़ैर मेहनत के इसे नहीं पाया जा सकता। अगर individual talent चाहिए तो उसके लिए ट्रेडिशनल टैलेंट की केयरफुली स्टडी करनी पड़ेगी। पोइट के लिए स्टडी करना बहुत ज़रूरी होता है और ये समझना कि उससे पहले के पोइट्स कैसे थे। लेकिन पोइट्स की स्टडी थोड़ी सी यूनिक होती है। इसके लिए माइंड ऑफ यूरोप को समझना ज़रूरी होता है, यानी अपने पोइटिक लेंस के ज़रिए ट्रेडिशनल टैलेंट की स्टडी करना, जैसे शेक्सपियर ने अपने से पहले की हिस्ट्री को समझा था। इसलिए पोइट का अपने पास्ट के राइटर्स से, पोइट्स से समझना बहुत ज़रूरी होता है, उनसे सीखना ज़रूरी होता है। ये फेमस एसे था T S Eliot का। इस एसे के बाद मॉडर्न क्रिटिक्स के लिए बहुत सी न्यू राहें खुली थीं और ये इंग्लिश लिटरेचर की हिस्ट्री का one of the best essay माना जाता है। I hope समझ आ गई होगी। समझ आ गई है तो लाइक कीजिएगा और कमेंट भी कीजिएगा। जज़ाकल्लाह।